असलेम अलेकूम वेलकम टू यास किचुन आज हम बनाएंगे मतन कलेजी फ्राइ जो बहुत ही जट पट से बन जाती है जरूर ट्राइ करें बहुत ही टिस्टी होती है यह देखें मैंने यहाँ पर 250 ग्राम मतन का लिवर ले लिया है इसे कट कर लिया है इसके ओपर की जो तिन ले रहा है वो निकाल लिया है और इसे छोटे पीचेस में कट करकर अच्छे से वाश करकर रख लिया है अगर आप चाहें तो चिकन की भी या वीफ की भी यूज कर सक करते हैं यहाँ पर काड़ाई में 2 टीबल स्पून और एक हरी मिर्च आड कर लिया है इसके अंदर थोड़े से कड़ी पत्ता भी आड कर लिया है इसे हम थोड़ा सो सौटे होने देंगे अधर गलेसं का पेस्ट वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टीस्पून आड करेंगे कौटर टीस्पून हल्दी पाउडर आड करेंगे दनिया पाउडर आड करेंगे वन टीस्पून और इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है सिंपर ही रखेंगे हम फ्लेम को ताकि मसाला हमारा ना जले ठीक है इसे हम कुछ देर के लिए स्वाटे कर लेंगे गरब मसाला आड करेंगे कौटर टीस्पून के खरीब इसे भी अच्छी से मिक्स कर लें आप अब हम यहाँ पर आड कर लेंगे कलेजी जो हमने वश करकर रख लिया था अच्छी तरह से आप इसे मिक्स कर ले यह देखे अब थोड़ा सा हम सौटे होने के बाद इसे हम कर पकाएंगे सिंपर यह आप इसे पका लें इसमें हमें पाने दालने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है यह इसमें ही बहुत ज्यादा पानी होता है इसमें यह गल जाएगी ठीक है आप इसको ढप ले और मीडिम तो लो फ्लेम पर पकाएं यह देखें आप इसे बीच-ब साहराधनिया भी आठ कर लेंगे अच्छे से आप इसे मिक्स कर लें यह देखें जटपट से रेडी हो गई है अब इसमें अट लास दालेंगे नमक वन थर्टी स्पून दार रही हो मैं ठीक है जब भी आप सर्फ करेंगे तभी आपको नमक दालना है इसमें वना यह हाड ह हो जाएगी ठीक है पहले अगर आप नमक दालेंगे तो यह हाड हो जाएगी जली से गलेगी नहीं अब आप इसे गर्म गर्म सर्फ कर सकते हैं देखिन तेल सप्रेट हो गया है और बहुत ही टेस्टी लगती है यह आप इसे सर्फ करें रोटी चपादी के साथ या फिर अधर से जाधा फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए प्लीज में चे सपोर्ट करें और अंस्टाग्रापर भी फॉलो कर लें थैंक्स पॉर वाचिंग